इस बार के चुनाव में मुझे पूरा भरोसा है कि इस स्थान से जो आशीरवाद मिली रहा है वही हमारी चुनावी जनसवा में उपस थे सभी लोग इस बार आशीरवाद दे करके कॉंग्रेस पार्टी के प्रत्यासी को न केवल जिताएंगे वलकि एतिहासिक बोटों से लो मैं देख रहा हूँ कि जब से इंडिया कड़बंदन के प्रत्यासी यां चुनाव मैदान में आ गए है तब से भाजपा ने अपनी पोटली अमेंठी से बांद ली है और ये चुनाव एतिहासिक चुनाव होने जा रहा है जहां एक तरफ अमेठी में अबने हैं दूसी तब हमारे जो कॉंग्रेस के प्रत्यासी हैं जो अबने के मुकावले में एक सीधे साधे विने के रूप में आपके बीच में प्रत्यासी बने हैं उनके बीच में चुनाव होने जा रहा है और ये ऐसे व्यक्तित्व के और ऐसे व्यक्ति रहें जिनोंने अपना पूरा जीवन आपको अपने पन के भाव से जीत करके आपके साथ हमेशा हमेशा रहे हैं और मुझे जानकारी हुई है के अमेशी में स्लिंडर वाले लोग अमेशी में स्लिंडर वाले लोग अब स्लिंडर कर रहे हैं और मुझे वो से में भी याद है जब अमेशी में मीठी चीनी के लिए करवा जूट बोला गया था याद है के नहीं याद है मीठी चीनी के लिए करवा जूट बोला गया था और ये करवा जूट बोलने वालों ने क्या आपको तेरे रुपए किलो चीनी दी है क्या और इस बार अमेठी वाले कह रहे हैं के जिनों ने तेरे रुपए किलो में चीनी नहीं दी है उसको अमेठी वाले बोट नहीं देने जा रहे हैं वो हमेशा हमेशा के लिए इस्मृती हो जाएंगी ये अमेठी की आवाज दिल्ली लखनों तक पहुँच रही है और मुझे तो ये लगता है कि जब से कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी साथ आए हैं गडवन्न बन गया है उन्होंने अपनी बंबई वाली टिकेट कट वाली है और वो घवराय हुए हैं ये एक पर एक नहीं है ये एक और एक ग्यारा हो करके मुकाबला कर रहे हम लोग और जब एक और एक ग्यारा हो गए हैं तो भारती जन्ता पार्टी वाले नौदो ग्यारा हो जाएंगे बताओ नौदो ग्यारा हो रहे हैं के नहीं हो रहे हैं और इन बीजेपी वालों की हर बाद जूटी निकली कर नहीं निकली इनके वादे जूटे थे के नहीं थे ये वही भारती जन्ता पार्टी के लोग हैं याद करना किसान भाईयों आपको अपने हक अपनी पैदावार की कीमत के लिए आपको दिल्ली तक में जाकर के धर्णा देना पड़ा था किसानों को उन्हें तकलीप पहुंचाने के लिए इन्होंने सडकों को बंद कर दिया था सडकों पे कीलें लगवा दी थी टेक्टर को गारियों को डीजल पैट्रॉल नहीं भड़ने देते थे लेकिन हम अपने किसानों को बदाई देंगे कि उन्होंने परवा नहीं की और दिल्ली जाकर के दिल्ली घिर लिया और तब तक बैठे रहे जब तक काले कानून बापस नहीं हो गए ये काले कानून के बहाने हमारे किसानों की पैदाबार को लूटना चाहते थे उनकी जमीन को कबजा करना चाहते थे ये काले कानून तो चले गए हैं लेकिन अभी हमारे किसानों को जो उनका हक जो अधिकार मिलना चाहिए ता वो सरकार ने नहीं दिया है इस बार इंडिया गड़बनन और समाजवादी पार्टी ने तेह किया है कि चार जून के बाद जब सरकार बनेगी तो अपने किसानों को MSP का कानून या दिकार दिला करके किसानों को खुशाल बनाने का काम परेंगे ना केबल खुशाल बनाएंगे उन्हें वलकि उनकी पैदावार से ले करके अगर हमें किसी भी तरह की उनकी मदद करनी पड़ेगी तो इंडिया गड़बनन और समाजवादी पार्टी और कांग्रेस पार्टी मिल करके अपने किसानों को संबान दिलाने का काम करेंगे क्या आप लोग पेपर लीग भूल गए कोई परिच्छा इस सरकार में हुई सब परिच्छा रद हो गई और लीग के बार लीग हुए पेपर सब पेपर लीग करा दिये कोई एक पेपर लीग नहीं कराया दस से ज़्यादा पेपर लीग कराए और ये पेपर लीग भारती जंता पार्टी ने जहान बूश के कराए और इसलिए कराए कि उन्हें नौकरी न देनी पर जाए मैं नौजवानों से कह करके जा रहा हूँ ये केवल आपके नौकरीों से खिलवार नहीं किये इन्होंने आपके भविस और एक त्याई जीवन से खिलवार की है इसलिए जहां किसान तयार है वहीं हमारा नौजवान भी तैयार है आप तैयार हो के नहीं हो तैयारी से इनका मुकाबला करिए क्योंकि आने वाले समय में आपको सम्मान का रोजगार तो मिलेगा ही मिलेगा और जो अधूरी नौकरियां पड़ी हुई है खाली पड़ी हुई है नौकरियां सरकार की सब नौकरियां भर करके इन न इसलिए आपसे हम निबेदन और अपील करने आये हैं चार चरणों का चुनाव खतम हो चुका है चार चरणों का चुनाव कटम हो गया है और जब से चार चुनाव खतम हुए है चरणों के बताओ बात ये जंता पार्टी चारों खाने चित हो गई है के नहीं हो गई है इनका रत धस नहीं गया है फस गया है अब निकलने वाला नहीं है बताओ इनका रत धस गया फस गया के नहीं और जो लोग 400 पार कह रहे थे बताओ नारा भूल गए के नहीं भूल गए और सही माइने में जनता जानती है 400 पार का मतलब हुआ ये 400 पार जो नारा दे रहे थे ये भूल गए नारा के नहीं और ये 400 पार इसलिए दे रहे थे क्योंकि 543 लोग सवा में ये 400 नहीं जीत रहे है 400 पार इसका अमला 143 सीटे के वल जीत रहे है ये जो 400 पार वाला नारा दे रहे थे वो 400 के बाद जितनी सीटे है उतनी जीतने की बात कह रहे थे अगर लोग सवा में 543 सीटे हैं तो 400 हटा दोगे तो कितनी सीटे बचीं 143 लेकिन देश की जनता ने तै कर लिया है 140 करोड की जनता ने तै कर लिया है कि इस बार बीजे पी वालों को 140 सीटों के लिए भी तरसा देंगे बताओ ये समिदान बदलना चाहते हैं कर नहीं बदलना चाहते हैं ये समिदान बदल करके हमारे आपके हग को चीनना चाहते हैं ये हमारे आपके अधिकारों को चीनना चाहते हैं जो लोग समिदान बदलने को निकले हैं उन्हें बताओ बदल दोगे कर नहीं बदल दोगे बदलोगे कर नहीं आप लोग घवरा तो नहीं जाओगे डर तो नहीं जाओगे अपने बूत पे तो पहुँच जाओगे न सोचिये कभी हमारे साथियो आपने कभी सोचा कि जो इन्हें सबसे बुरे लगते थे लोग कभी सोच ना जाकर के बीजेपी वालों को जो लोग सबसे बुरे दिखते थे आज बताओ उनसे जुक करके सयोग मदद मांग रहे हैं कि नहीं मांग रहे हैं ये हमारे पिषडे समाज के लोग क्या पिषडे रह जाओगे क्या आपको समझ में नहीं आ रहा क्या आ रहा है समझ में सब कुछ के नहीं आ रहा है बताओ बीजेपी वालों ने कितना बदनाम किया था समाजवादियों को याद है के नहीं याद है और आज उनके सामने ये जुग गए के नहीं जुग गए क्या मुझे नाम लेना पड़ेगा कि जिनके सामने जुख गई है आप बास समझ गए कर नहीं समझ गए जो हमारे बिधायक थे उनके सामने जुख गए कर नहीं जुख गए बताओ उन्हें जूटा फसाया के नहीं फसाया उन्हें जूटा फसाया और आज जब खुद फस गए तो जाकर के उनके सामने जुग गए जाकर के बताओ जूटा फसाया और आज जब खुद फस गए जब खुद फज गए तो बताओ जुग गए के नहीं जुग गए और दूसरा आदमी तो बड़ा कमाल का है एक और है जो हाल में हमें धोका देखे गया है उसे पैचानते हो के नहीं पैचानते हो समाजवादी हो पैचानते हो जिसने अभी हाल में धोका दिया सुना है जब से धोका दिया है नई नई गाड़ी आ गई है पहले धोका दिया था तब भी नई गाड़ी आ गई थी और अभी मैंने लखनों में देखा था धोका देने वाले लोग एक गाड़ी में बैट करके फ्लेट देखने गए थे अंधेरी रात में बास समझ गए कौन है कौन है पहले भी गाड़ी ली और फिर गाड़ी ले ली और ये तो ऐसे बीजेपी के लोग है हम और आपको तो करते ही हैं परेशान लेकिन ये जानवर और पंच्छी को भी परेशान करते हैं बताओ आपको अपने खेतों पर रखवाली करनी पड़ रही के नहीं करनी पड़ रही है और खेतों की रखवाली के लिए देश के क्यूटो के सांसर जी ने कहा था क्यूटो जानते हो कौन सा शहर है काशी का नाम नया क्यूटो उन्हों ने कहाता कि ये खुला जानवर की समस्या की समाधान हो जाएगा बताओ हर दिन जान जारी के नहीं जा रही है उन्हें केबल जान जा रही है बल्कि हमारे किसानों को अपने खेतों की रखवाली करनी पड़ रही है रखवाली करनी पड़ रही कि नहीं पड़ रही और एक हमारे साथी ने सारस से दोस्ती कर ली थी सोचो हम समाजवादी लोग हैं हम लोग जितना इंसान से प्यार करते हैं उतना ही पेड़ पंच्छियों से भी प्यार करते हैं बताओ सारस से दोसी कर ली बताओ उसे पकड़ करके ले गई के नहीं ले गई ये लोग इन्होंने परिसान किया था कर नहीं किया था इसलिए इनको सजा देने का काम करना और सजा इसलिए भी देना कि इन्होंने बोरी से चोरी की है बोरी सी की चोरी याद है आपको पहले कितने किलो चोरी की और आज कितने किलो चोरी हो गई ये बीजेपी वाले आ गए तो आपको खाद भी नेनो यूरिया की तरह पाउच में खरिदी पड़ेगी इसलिए किसान भाईो साबदान हो के नहीं हो साबदान हो के नहीं हो इसलिए हम आपसे निवेदन करने आये हैं मैं आपसे अपील करने आया हूँ मैं आपसे अपने एक-एक समाजवादी साती से जहां कांग्रेस पार्टी के लोग तो बेहनत करी रहे हैं हम अपने समाजवादी सातीयों से भी अपील करने आये हैं जो मैं दूर तक देख रहा हूँ दुपेरी में गमचा सर पे रख करके खड़े हुए लोग हैं इस बार कांग्रेस पार्टी के प्रत्यासियों को जिताओगे ये बूत लूटें और नोट का धोका दें तो घवराओगे तहीं नहीं ना इस बार सिरिंडर वाले भाग रहे हैं के नहीं भाग रहे हैं और जो जूट बोल करके आपको जा रहे हैं उन्हें बिदा कर दोगे कर नहीं कर दोगे इसलिए अपने सबी समाजवादी साथियों से मैं पील करना चाहता हूँ कि ये चुनाव देश के भविस्त का चुनाव है हमारे आपके भविस्त का तो है ही है आने वाली पीडी के भविस्त का चुनाव भी है संबिधान को बचाने का चुनाव है लोकतंत को बचाने का चुनाऊ है अपने किसान माताय बेने नौज़मानों को संबान दिनाने का चुनाऊ है इसमें आप लोग मदद करणा मदद करोगे सब लोग यह मान लू के कैज शर्मा जी बोटों से जीत के जा रहा है लाखो बोटों से जीतेंगे महंगाई याद रखोगे खाद की बोरी की चोरी याद रखोगे बताओ आपकी मोटर साइकल कितनी महंगी हो गई है पहले कितने की आती थी मोटर साइकल पहले कितने की मोटर साइकल आती थी और आज कितने की आ रही है महेंगा कर दिया कर नहीं कर दी बताओ हमारी एक हजार रुपए की साइकल आती थी बताओ आज कितने रुपए की हो गई साइकल महेंगी हो गई के नहीं महेंगा याद रखना परोजगारी याद रखना इन्होंने अमेठी का नाम डुबाया है और यहां लोग बैठे लोग, अमेठी का नाम सम्मान को लेकर के सम्मान बढ़ाने का काम करेंगे और हम आपको भरोसा दिलाते जा रहे हैं, जो कारखाने लगे हैं कभी उनको हम लोग मिल करके आने बाली सर्वा करके, अपने नौजवानों को सम्मान का रोजगार दिलाने का काम करेंगे जहां सरकारी नौकरी मिलेंगी, सम्मान का रोजगार भी मिलेगा और ये जो अगनी बीर वाली विबस्ता है बर्दी वालों से भी कहके जा रहा हूँ ये अगनी बीर विबस्ता तो खतम होगी लेगिन अपने खाकी पहने वाले बर्दी भाईयों से भी कहना चाहता हूँ कि ये बीजे पी वाले आ गए तो आपकी भी नौकरी तीन साल की हो जाएगी अभी तो फौज की नौकरी की है खाकी वाले भाई भाईयों की भी नौकरी हो जाएगी इसले जहां आप साबदानों इनकों भी हम साबदान करने आए हैं इसे सब लोग मिल करके मदद करना और अपनी बूत की रच्छा करने का काम करना बूत की रच्छा करोगे ये नंद गाओं नंद मेर ये हमारे लिए नया नहीं है मुझे याद है यहाँ पर बहुत सारे पुराने समाजवादी होंगे जिन्होंने साइकल तो चलाई चलाई थी और उस तूटी सड़क पे हमसे भी साइकल चलवा दी थी याद है कि नहीं याद है और ये अमेठी के विकास के लिए जितना कर सकती थी कांग्रेस पार्टी किया और संसाओं से ले करके कार खाने और कार खाने से ले करके सेंडनी स्कूल से ले करके विद्याले अगर किसी ने चलाए हैं तो कांग्रेस पार्टी के लोगों ने शुरू करकर के आपके जीवन को बदलने का काम किया है इल्ले मदद करना सहो करना यही मैं अपना आप लोगों से निवेदन और अपील करना हूं आप सब का बहुत-बहुत धन्यवाद और बहुत-बहुत आभाद करता ह करता हुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत